दोस्तों, आजकल लड़के और लड़की के बीच में आंखें चार होती नहीं है कि वो दोनों बड़े बड़े सपने देखने लग जाते हैं, सातों जन्म जीने मरने की कस्में खाने लगते हैं और इतना ही नहीं, सारी हदें पार करके शादी से पहले ही शारीरिक संबंध भी बनाने लगते हैं। आज की कहानी में बिल्कुल ऐसे ही होता है, जिसके वजह से एक व्यक्ति हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया से चला जाता है और ये प्रेम करने वाले सलाखों के पीछे पहुंच जाते हैं। तो क्या है ये माजरा, आइए पूरा जानते हैं इस कहानी में। तो नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं विनोद झा और स्वागत करता हूं आप सभी दोस्तों का आज के crime story के इस नए एपिसोड में। दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपका ऐसा करने से मेरा हौसला बढ़ता है। और हाँ दोस्तों, मेरा ऐसा कहानी सुनाने का मतलब किसी को परेशान करना नहीं है, बल्कि आपको और समाज को जागरूक करना है, ताकि आप जहाँ भी रहें अपना और अपने परिवार को सुरक्षित रखें। दोस्तों, आप लोग कहानी में कोई ना कोई कमेंट ज़रूर दिया कीजिए। मुझे आप लोगों के कमेंट का, राय मशवरा का बेसब्री से इंतज़ार रहता है। तो आप इस कहानी से क्या सीखते हैं, आप इस कहानी के बारे में क्या सोचते हैं, मुझे अपने कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं बेसब्री से आपके कमेंट का इंतज़ार करूंगा। अब आइए शुरू करते हैं आज की ये sacchi ghatna. दोस्तों, आज की जो sacchi ghatna है, ये घटना है उत्तर प्रदेश के सहारनपुर की। वहाँ पर एक गांव है जिसका नाम है मिर्ज़ापुर। मिर्ज़ापुर में लियाकत अपने पूरे परिवार के साथ रहता था। वो अपने बड़े बेटे जिसका नाम आदिल है, उसका शादी तय कर चुका था, जिसके वजह से उसके पूरे परिवार में हर्षोल्लास का माहौल था। सभी लोग शादी की तैयारियों में जुटे हुए थे। आदिल भी अपनी शादी को लेकर के काफ़ी उत्साहित था। अब इनकी जो शादी है वो दोस्तों चौदह मार्च को होनी होती है। तारीख जो होती है शादी की चौदह मार्च होती है और उन्नीस फरवरी को इनकी शादी का एक रस्म होता है, जिसमें दुल्हन के लिए लड़के वाले की तरफ से जोड़ा जाता है कपड़े का। तो ये सारी रस्में होना था। लेकिन होता क्या है दोस्तों, इनके परिवार में एक ऐसी घटना घट जाती है जिसका किसी को उम्मीद नहीं था, जिसके वजह से पूरा परिवार शोक में बदल जाता है इनका हर्षोल्लास। होता यह है कि 18 फरवरी को आदिल जो है अचानक से गायब हो जाता है। वो अपने माता पिता को ये बता करके जाता है कि मैं थोड़ी ही देर में आ जाऊंगा, मैं ऐसे ही घूमने के लिए जा रहा हूँ। लेकिन वो शाम तक घर वापस नहीं आता है। तब उसके परिवार वालों को, उसके पिताजी को उसकी चिंता हो जाती है। वो अपने स्तर पर सभी जगह ढूंढते हैं अपने बेटे को, लेकिन आदिल कहीं भी नहीं मिलता है। आखिर थक हार करके वो मिर्जापुर थाने में जा करके शिकायत दर्ज करा देते हैं। अब पुलिस जो होती है इनसे पूछते हैं कि आपका बेटा गुम हो गया है, उसकी रिपोर्ट वो लिख लेते हैं और पूछते हैं कि क्या आपकी किसी से कोई दुश्मनी है क्या गांव में, या किसी से लड़ाई झगड़ा हुआ था भविष्य में पहले कभी। तो आदिल के जो पिता है वो कहते हैं कि नहीं नहीं, मेरा किसी से गांव में कोई झगड़ा नहीं था, सबके साथ मेरा दोस्ताना रिश्ता है पूरे गांव में। मुझे ऐसा कोई नहीं लगता मेरा गांव में जो मेरे बेटे को इस तरह से गायब कर दे। इस पर पुलिस पूछती है, फिर भी आपको क्या लगता है कि आपके बेटे आदिल के साथ क्या हुआ होगा? इस पर आदिल के जो पिता है लियाकत, वो कहते हैं पुलिस को कि सर मुझे लगता है कि मेरे बेटे का अपहरण हो गया है। इस पर पुलिस पूछती है कि आप ये कैसे कह सकते हैं कि आपके बेटे का अपहरण हुआ है? इस पर लियाकत कहता है कि उसके कुछ दोस्तों से पता चला है कि आदिल को दो लड़के जो एक ही मोटरसाइकिल से आए थे उसके साथ आदिल को जाते हुए देखा है। अब पुलिस रिपोर्ट दर्ज कर लेती है और उनको भरोसा देती है कि बहुत जल्द कार्रवाई करके आपके बेटे को सही सलामत हम वापस लाएंगे। अब पुलिस अपने स्तर पर छानबीन करना शुरू कर देती है तो पुलिस को पता चलता है कि जिस मोटरसाइकिल पर आदिल को ले जाया गया था उस पर स्पोर्ट्स लिखा हुआ था। अब पुलिस पूरे गांव में सबको पूछती है कि पूरे गांव में क्या ऐसा कोई मोटरसाइकिल है किसी के पास जिस पर स्पोर्ट्स लिखा हो। तो गांव वाले कहते हैं कि पूरे गांव में, पूरे मिर्जापुर में किसी के पास ऐसी कोई मोटरसाइकिल नहीं है जिसके ऊपर स्पोर्ट्स लिखा हो। अब पुलिस को समझ नहीं आता है कि आखिर करे तो क्या करे। बिना सबूत के पुलिस इस मामले में एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकती थी दोस्तों। अब पुलिस क्या करती है कि आदिल का जो मोबाइल होता है उसे सर्विलेंस पर डालती है तो पुलिस को पता चलता है कि मिर्जापुर के पास ही एक गांव है जिसका नाम सोफीपुर है। तो आखिरी लोकेशन 18 तारीख को आखिरी लोकेशन इसी सोफीपुर गांव का पता चलता है कि आदिल वहीं पर था और वहीं पर उसका फ़ोन स्विच ऑफ भी कर दिया गया था। यानी कि आखिरी लोकेशन सोफीपुर गांव का था आदिल के मोबाइल का।
पुलिस ये सब पता कर ही रही थी तो पुलिस को ये पता चल जाती है कि दरअसल वो जो मोटरसाइकिल है जिस पर स्पोर्ट्स लिखा हुआ था, वो इस गांव का तो नहीं है, लेकिन इस गांव में एक व्यक्ति जिसका नाम अफरोज है, वो उत्तराखंड का रहने वाला है, उसका इसी गांव में रिश्तेदारी है। वो अफरोज अक्सर मोटरसाइकिल से इस गांव में आया करता था और उसी के मोटरसाइकिल पर स्पोर्ट्स लिखा हुआ था। अब जैसे पुलिस को ये बात पता चल जाती है तो पुलिस सबसे पहले अफरोज का जो मोबाइल है उसको भी नंबर निकाल करके सर्विलांस पर डालती है। तो इससे पता चलता है उसके मोबाइल डिटेल से कि उस घटना वाले दिन यानी 18 फरवरी को अफरोज दो लोगों से बात किया था और दोनों ही अफरोज के गांव के ही थे। अब पुलिस इन तीनों के जो पुलिस को लोकेशन पता चलती है कि वो जो दोनों दोस्त थे जिससे वो बात किया था और इसका तीनों का उस दिन का जो लोकेशन था वो भी सोफीपुर गांव का ही बताया जा रहा था, जहां पर आदिल का अंतिम लोकेशन बताया गया था। अब पुलिस को ये पता चल जाती है कि हो ना हो ये सब इस घटना में ये लोग जरूर शामिल हो सकते हैं। अब पुलिस पता करती है आदिल के जो पिता है लियाकत से कि आप अपने बेटे का शादी कहाँ पर तय किए थे। तो इस पर लियाकत पुलिस को कहते हैं कि वो अपने बेटे के शादी उत्तराखंड के देहरादून के पास एक गांव है कुंजा ग्रांट, वहां के रहने वाली हीना नाम की लड़की से किया था। अब कुंजा ग्रांट का नाम सुनते ही पुलिस के दिमाग एकदम से दौड़ जाती है, क्योंकि अफरोज और उसका वो जो दोनों दोस्त होता है वो भी देहरादून के इसी कुंजा ग्रांट गांव के रहने वाले होते हैं। अब पुलिस को ये समझने में देर नहीं लगती है कि हो ना हो ये सारा जो मामला है ये प्रेम प्रसंग का मामला हो सकता है। अब पुलिस जल्दी से अपना एक टीम बना करके और उत्तराखंड के लिए रवाना कर देती है कुंजा ग्रांट के लिए, और वहां पर अफरोज के घर पर जाकर के उसके बारे में पूछताछ की जाती है। तो अफरोज घर पर ही मिल जाता है। अफरोज जैसे पुलिस वाले को देखता है उसकी हालत खराब हो जाता है। फिर पुलिस उसके दोनों दोस्तों के बारे में पूछते हैं जो उसी के गांव का होता है। अब जल्दी ही पुलिस इन तीनों को गिरफ्तार करके थाने लाती है और फिर पूछताछ करना शुरू कर देती है कि बताओ आखिर आदिल है कहाँ। तो पहले तो ये तीनों दोस्तों इधर उधर की बातें करते हैं, पुलिस को घुमाने फिराने की बातें करते हैं, लेकिन पुलिस जब अपने पर आती है और सख्ती दिखाना शुरू कर देते हैं, फिर ये दोनों और ये तीनों टूट जाते हैं और आदिल के गायब होने के पीछे की कहानी जो अफरोज कहता है, बताता है पुलिस को। पुलिस जब ये कहानी सुनती है तो उनके पैरों तले भी जमीन खिसक जाती है।
और जब पुलिस के माध्यम से आदिल के माता पिता और लोगों को आदिल के गायब होने की कहानी पता चलती है दोस्तों तो किसी को अपने कानों पर यकीन नहीं होता है। अब इस घटनाक्रम के, पूरे घटनाक्रम के पीछे जो कहानी है दोस्तों, वो उसी हिना के ऊपर आकर टिक जाती है। दरअसल इस घटना से ठीक दो साल पहले हिना और अफरोज एक दूसरे से मिले थे। मिलते ही अफरोज हिना को अपना दिल दे दिया और हिना भी अफरोज से प्यार करने लग जाती है। वो दोनों देखने में बेहद खूबसूरत होते हैं, जैसे दोनों के आंखें चार होती है। फिर दोनों साथ जीने मरने की कस्में खाते हैं और वो दोनों कहते हैं एक दूसरे को, चाहे कुछ भी हो जाए, हम दोनों को कोई अलग नहीं कर सकता। अफरोज कहता है कि मैं जब भी शादी करूंगा तो तुमसे ही करूंगा। हिना कहती है कि मैं भी जब भी शादी करूंगी तो तुमसे ही करूंगी। इस तरह का कुछ दिन का समय इस तरह बीत जाता है। फिर इन दोनों के बीच का प्यार प्रसंग चलता रहता है। ये दोनों अपने ही दुनिया में खोए रहते हैं। अपने सपनों को महल इन लोगों ने खड़ा कर लिया था कि शादी के बाद क्या-क्या करना है, सारी प्लानिंग इन लोगों ने कर ली थी। अब एक दिन पता नहीं अफरोज को कुछ शक हो जाता है। उस पर वो पूछता है हिना से कि हिना, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि तुम मुझे कभी भूल जाओगी। हिना उसके मुंह पर हाथ रख देती है कि ऐसा मैं अपने ख्वाबों में भी नहीं सोच सकती, तुम तो मेरे सपनों के राजकुमार हो, मैं तुम्हारे बिना जिंदा रह ही नहीं सकती, मैं तो पूरी तरह तुम्हारी होनी चाहती हूँ। अब कुछ दिनों की बात है, फिर हम दोनों एक दूसरे के परिवार वाले से बात कराएंगे, अपनी मम्मी पापा से बात करेंगे और फिर हम दोनों हमेशा हमेशा के लिए एक दूसरे के हो जाएंगे। ऐसा कहकर वो दोनों एक दूसरे से लिपट जाते हैं। इसके बाद कुछ दिन का समय और बीत जाता है दोस्तों। अब इस बीच हिना को ये पता चलता है कि उसकी जो शादी है वो उत्तर प्रदेश के सहारनपुर के रहने वाले आदिल से तय हो गई है। अब ये सुनते ही उसके होश उड़ जाते हैं दोस्तों, क्योंकि वो तो अपने शादी का जो सपना है उसका, वो किसी और के साथ देखी थी। लेकिन हिना के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि अपने परिवार वालों से ये बात करे कि मैं आदिल से नहीं शादी कर सकती क्योंकि मैं अपने ही गांव के अफरोज से प्यार करती हूँ। ये कहने की उसकी हिम्मत नहीं थी। फिर जल्दी से एक दिन वो अफरोज को अपने पास बुलाती है और उसको बताती है कि मेरी शादी तय हो गई है। ये सुनते ही अफरोज भी परेशान हो जाता है। अब उसे अपने सपनों का महल बिखरता हुआ दिखाई देता है और वो कहता है कि आखिर ये कैसे हो गया हिना, हम दोनों तो एक साथ जीने मरने की कस्में खाई थी, मुझे लगता है कि अब तुम मुझसे दूर हो जाओगी। इस पर हिना कहती है कि बेशक मेरी शादी उससे तय हो गई है, लेकिन मेरे दिल में तुम ही हो। फिर अफरोज कहता है कि ऐसा तो नहीं है कि तुम्हें तुम्हारे दिल में अपने मंगेतर के लिए कोई जगह बन गया हो। इस पर हिना कहती है कि मैं ख्वाबों में भी ऐसा नहीं सोच सकती, तुम तो मेरे दिलो दिमाग में सिर्फ तुम ही छाए रहते हो। ये बातें करते हुए दो फिर वो दोनों एक दूसरे से लिपट जाते हैं और अफरोज कहता है कि आखिर अब क्या कर सकते हैं हम इसमें। अब अफरोज के अंदर भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि हिना के परिवार वालों से इस बारे में बातचीत करता। फिर हिना एक दिन अफरोज को बुलाती है और कहती है कि अगर तुम ऐसे ही हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे तो एक दिन मैं किसी और की दुल्हन बन के चली जाऊंगी और तुम हाथ मलते रहोगे। जल्दी से कुछ करो, क्योंकि कल ही हमारी जो एक रस्म होता है शादी का जोड़ा वो आने वाला है। अगर तुम नहीं किए तो मेरे हाथ में किसी और के नाम की मेहंदी रच जाएगी। ये सुनकर अफरोज कहता है कि ऐसा बिल्कुल नहीं होने दूंगा मैं, ऐसा हो ही नहीं सकता, तुम मुझे थोड़ा वक्त दो, मैं कुछ सोचता हूँ। फिर थोड़े देर वो सोचता है, फिर वो हिना के आंखों में आंखें डाल करके कहता है कि हिना, मैंने एक प्लान बना लिया है। हिना पूछती है क्या प्लान है? वो कहता है कि मैं हमेशा हमेशा के लिए आदिल को हम दोनों के रास्ते से हटा देना चाहता हूँ, यानी कि उसका हत्या कर देना चाहता हूँ। यह सुनकर हिना चौंक जाती है। वो कहती है इसमें तो बहुत ज़्यादा खतरा है, कहीं हम लोग फंस गए तो। इस पर अफरोज कहता है कि तुम बिल्कुल चिंता मत करो, मैं पूरे प्लानिंग से ये सब करूंगा और किसी को हमारे ऊपर शक भी नहीं होगा। अब दोस्तों, अकेला तो अफरोज आदिल की हत्या नहीं कर सकता था, इसीलिए वो अपने गांव के ही दोनों दोस्त को ये सारी बातें बताता है और कहता है कि इसमें तुम्हें हमारी मदद करनी पड़ेगी। अगर एक दोस्त दूसरे दोस्त का मदद नहीं करेगा तो और कौन करेगा। और आजकल के वो दोस्त थे, उनको ये कहना चाहिए था कि तुम इस तरह के काम मत करो, इसमें मैं तुम्हारा साथ नहीं दूंगा। लेकिन उनके ये दोस्त इसी के जैसा था। उसके दोस्त कहता है कि ठीक है, जब भी कहीं चलना हो, कुछ भी करना हो तो मुझे बता देना, इसमें मैं तुम्हारा साथ देने के लिए तैयार हूँ। अब दोस्तों, अफरोज का अक्सर आदिल के गांव आना जाना रहता है, क्योंकि उसके गांव में उसका रिश्तेदार रहता है। इसके वजह से पहले भी वो आदिल के साथ मिल चुका था। अब वो अपनी प्लानिंग बनाता है। फिर एक दिन आदिल के गांव मिर्जापुर पहुंच जाता है। संजोग से रास्ते में आदिल उसे मिल जाता है। वो मिलते ही आदिल से कहता है कि मुबारक हो आदिल, हमें पता चला है कि मेरे ही गांव की हिना नाम की लड़की से तुम्हारी शादी हो गई है, बहुत बहुत मुबारक हो। इस पर आदिल मुस्कुरा देता है और कहता है शुक्रिया भाईजान।
अब अफरोज कहता है आदिल से कि आज तो मैं जल्दी में हूँ, किसी दिन दोनों दोस्त मिलेंगे और इस खुशी में दावत भी करेंगे। आदिल कहता है, ठीक है, जब आपका मन करेगा आप आ जाना। दोस्तों, ये अफरोज के साजिश का एक हिस्सा था। वो ये चाहता था कि अचानक से आदिल को वो कहीं खाने पीने के लिए बुलाएगा तो उसे शक हो जाएगा। अगर उसे पहले ही इतला दे दी जाए तो उसको शक कुछ कम होगा। होता भी ऐसे ही है। इसके बाद वो घटना वाले तारीख तय करता है 18 फरवरी का। वो अपने दोस्तों के साथ दोस्तों को बता देता है कि आज मिर्ज़ापुर गांव चलना है, क्योंकि आज आदिल का काम तमाम करना है। अब तीनों दोस्त अलग अलग मोटरसाइकिल से उस गांव पहुंचते हैं। संजोग से दोस्तों, उस दिन आदिल उन लोगों को सड़क पर ही मिल जाता है और मिलते ही अफरोज अपनी बाइक से उतरता है, उसे कहता है, बहुत बहुत मुबारक हो भाईजान, आप बहुत जल्द दूल्हा बनने वाले हो और वो जो लड़की है हिना, गजब की सुंदर है, आप बहुत खुशकिस्मत हो कि आपको ऐसी बीबी मिलने वाली है। चलो आज कुछ हो जाए, कुछ खाने पीने का प्रोग्राम बनाया जाए। वो तीनों आदिल को लेकर के ठेके पर जाते हैं, वहाँ से शराब खरीदते हैं और पास में ही दुकान से सोडा की बोतल भी खरीदते हैं और कुछ खाने पीने की चीज़ भी खरीदते हैं। फिर ये दोनों सोफीपुर गांव के एक जंगल के पास पहुंच जाते हैं। वहीं पर बैठ कर के ये चारों जमकर शराब पीते हैं। प्लानिंग के मुताबिक ये तीनों कम शराब पीते हैं और आदिल को ज़्यादा शराब पिला देते हैं। जब आदिल नशे में चूर हो जाता है, फिर मौका पाकर के अफरोज एक पत्थर उठाता है और पीछे से आदिल के सिर में जोर से दे मारता है। अब एक जोरदार चीख आदिल के मुंह से निकलता है और वो वहीं पर गिर जाता है। उसके बाद इसके साथ जो उसका दोस्त होता है दोनों, वो लोग भी पत्थर उठा करके और उसके ऊपर हमला कर देता है। कुछ ही देर में आदिल लहूलुहान हो जाता है। उसके बाद इन तीनों को शक हो जाता है कि कहीं ये अभी भी जिंदा ना हो। फिर ये तीनों उसका गला तब तक दबाते रहते हैं जब तक उन तीनों को ये यकीन नहीं हो जाता है कि आदिल मर चुका है। जब आदिल मर जाता है, फिर उसको वहीं जंगल के गड्ढे में फेंक करके वो अपने अपने गांव आ जाते हैं। अब जब इस तरह के कहानी आदिल के अपहरण की और हत्या की कहानी जब पुलिस सुनती है तो उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है दोस्तों। और जब आदिल के माता पिता को पता चलता है कि उनका जो घर का इकलौता चिराग है आदिल, वो हमेशा हमेशा के लिए बुझ गए हैं, तो उसके परिवार में कोहराम मच जाता है। इसके बाद आदिल का जो पिता है वो कहते हैं पुलिस से, लियाकत जी, कि किसी भी हालत में इन तीनों को सर नहीं छोड़ना, इनको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। अब जब ये तीनों अपना अपना जुर्म कबूल कर लेते हैं तो पुलिस इन तीनों को जिला अदालत में पेश करती है, इसके ऊपर मुकदमा बनाती है और उसके बाद इन तीनों को और साथ साथ हिना को भी गिरफ्तार करती है, पूछताछ करने के लिए इन तीनों को जेल भेज देती है। दोस्तों, आप लोगों का इस कहानी के बारे में क्या राय है? आप लोगों को इस कहानी से क्या सीख मिली, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मुझे आप लोगों के कमेंट्स का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। तो ये थी आज की कहानी। मिलते हैं कल किसी दूसरी सच्ची कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।